बच्चों में नशिले पदार्तों की लट लगती है तो उसके लक्षन क्या होते है ये माबापको मालू होना बहुत जरूरी है इसके लिए वीडियो बनाया गया है तो आईए आपका स्वागत है मेरा नाम है डाउक्टर दीपर करेकर मैं मनोविकार सेख्ष्रोग सम्मोहन तथा विसर्मोगी तग्यों महाराष्ट में अकोला में प्रैक्टिस करता हूँ इसा पाया गया है कि 5-6 साल के उपर 15 साल 18 साल तक बच्चे अभी बहुत ज्यादा नशीले बदार तक के आधी हो रहे हैं शौक कर रहे हैं उनको लट लग रही है और उसमें सिग्रेट तंबागू फिर शराप फिर वाइटनर कफ सिरप गांजा पेट्रोल सुना चरस भां मतलब ऐसे अलग अलग पदार्थ जो है नशीले उसका शौक करते हैं उसके उसके वो बच्चे आधी बन गए आधी हो गए अभी मतलब पेरेंट्स को मालू में ने रहता कि ऐसा कुछ हो रहा है पेरेंट्स ने अभी आशकल कुछ लक्षन दिख रहे हैं कुछ अजीब लक्षन ऐसे दिख रहे हैं तो तुरंट उन्होंने उसको टोकना चीए डॉक्टर के रहना चीए तो माबाप उसके बारे में सतरक रहे तो मालूम पड़ेगा कि उस तो भी गड़बड हो रही है तो एक तो बजन कम होना रहे हैं रात को नीब लेट अर optimize चल् Francisco स्ट हरे हैं या सुबह जल्दी ऊट जैता है राद को प्योट्शाफ के उपर खेलेंगा YouTube के ऑठे वाट कुछ तभी करते बैटेंगा रात को में सौएंगा नहीं जल्दी तो रात को सugenेंगा निहीं जल्दी तो रात को बहुत लेट बार बार आ रहा है, सिने में दर्द है, आखे लाल होना, सास लेने में तकलीब, आवाज में खर्राश हो रही है, तो ऐसे लक्षन उसको बार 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 आ रहे हैं, तो कुछ भी नशा वो ले रहा है, ऐसा हो सकता है, पिर ब्लड पेशर बढ़ना, बदन में दर्द, बदन मे देना कि दख रहेंगा उसकी यारदास करेंगा क्या हो गया मेरा ख्याल नहीं थो क्याल नहीं था । एइसा बोलेगा हो इसको ख्याल नहीं रहता है चुड़ चड़ बात के उपर जगड़ा कर लेंगा घुट बोलेंगा श्कूल में नहीं जाएंगा फिर चोरी करेंगा घर से भाग जाएंगा कहीं कोई ऐसे बच्चों के साथ में रहेंगा जो आपको लगता है कि अजीव है लोग कोई ती नई कंपनी दिख रही है या जो आपत्य लोगों के साथ में उठकाएंगा बंटना चले लोगाई उसके दोस बंगिये कुछ दिफ नए लो Oh अचिब कपड़े पैंबना करना आपकेला कि ये से कपड़े पैंदरा रहा है साब सुधरा नहीं खुद को रह रह रहा है संनान नहीं कर रहा है जाएग सबस्थाई नहीं फिर लोगों के उपर शक्क करना है अकले रहा पसंद सक्ष्ट मिए खो जाना इसकूल कॉलज में इर्रेगुलर है वहां से कंप्लेंड आ रही है कि वह स्कूल में नहीं हो जा तो जगडा करेंगा मार्क पीट करेंगा वहां तो ऐसा मतलब उसके लक्षन दिखाए दिए कि कुछ ते भी गड़बड हो रही है तो लक्षन एकदम दिखाए देते नहीं हो थोड़ी थोड़ी शुरुबात हो जाती है और उसको यह दिया मतलब बेदखल कर दिया उसके तरब ख्याल नहीं दिय की पास हमारे पास मिला है भात मेंं फिर अफी पेलेंट नहीं को लागर है घर में दो-चेर बार चोड़ी हो गगी हमको ऐसा लग रहा था कि कौन चोर रहे, घर में चोरी केसी हो गगई लगा कि घर को ये धोचोन से, का रहा है कूछ दो कौश देते हैं घर से खाग जाने क मांबाप पूलस कंढम की वो थिससा दो bladder जरूरी यहए बिच्चों का कांसलिंग मांबाप कांसलिंग करना जडूरी है you एक मांबाप मुझे मेरे पास में लड़का लाया वह किन्रों में यार के साथ में घुम रहा पर यह हुआ कैसे तो पले हमको भी अभी लुकिंग बैक पिछे मुर के देखते हुए लग रहा कि पिछले दो साल से यह लड़का घर में लेट आ रहा है पिर कुछ तो भी उसके मतलब खाबों में रह रहा है लेट आ रहा है अकला-कला रूम में चले जाता है वहीं सो जाता है धर में फिर लेट उठेंगा हमको लग रहा कि आजकल कॉलेज भी बराबर होते नहीं है तो टूशन भर जाता है हुआ मतलब पेरेंट्स ने ख्याल नहीं दिया कि टूशन जा रहा कि नहीं जा रहा पिछले दो साल से उसको लट लग गई कुछ नशले पदार थों की और अच्छा लगने लगा कि वह लोगों में जाके बैठना है उनसे मतलब वहां जाके घुमो फिरो कुछ मांगो अपना शौक पुरा करो जब यह घर में मालुम पड़ा तो तो मा तो बेहोशी हो गई कैसा होई कैसे मगर मुझे बताना है माबाब को कि आप ख्याल नहीं करते हो आप ख्याल देते नहीं हो थोड़ा भी behavior में बरताओं में कुछ फरक दिख रहा है तो तुरंत उसको टोकना चाहिए उसके ध्यान देना चाहिए और उसको तुरंत consultation counseling के लिए लेके आना चाहिए तो यह prevention is better than क्यों ऐसा बोलते है मगर एक बार हुआ है तो जल्दी उसका मतलब diagnosis हुआ जल्दी पकड में आ गया तो जल्दी अच्छा हो सकता है तो यह हमारा जो mission है हुआ है सब के लिए मानसी स्वास्तिरवेशन मुक्त भारत सुलियम काम कर रहे है वो mission में आपका भ्यात लग जाएगा यह ज्यादा से जादा लोगों को share करो आपके facebook के ओपर ग मालमात हो जाएंगा और काफी सारे बच्चों की जिन्दगी हम बचा सकेंगे वीडियो अच्छा लगा तो शेयर करो thanks for watching कर दोक्त लगा?